Welcome to GK Funda 24x7. आज है 5 नवंबर 2022 और आज हम जानेंगे महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स, वस्तुनिष्ठ प्रश्न और उत्तर जो किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। इसलिए हर रोज एक बार जरूर पढ़ें ताकि आप दुनिया के बड़े खबरों से अपडेट रहें। आज के प्रश्नोत्तरी PDF LINK डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। प्रश्न एक, हाल ही में नीति आयोग देश की 75 सफल महिला उद्यमियों की किस बुक के चौथे संस्करण का लोकार्पण किया? ऑप्शन है A India for you coffee table book, B innovation for you coffee table book, C inverter for you coffee table book, D agriculture for you coffee table book. सही उत्तर है option B innovation for you coffee table book. इससे पहले तीन संस्करण इनोवेशंस फॉर यू एक कॉफी टेबल बुक के जारी किए जा चुके हैं। यह पुस्तक प्रमुख कार्यक्रमों के सहयोग से स्टार्टअप की सफलता की कहानियों को दर्शाती है। प्रश्न दो, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राजस्थान के किस धाम को राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया? A Goga Medi, B Khatu Shyam Dham, C Mangarh Dham, D Mathura Dham. सही उत्तर है ऑप्शन सी मानगढ़ धाम। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राजस्थान के मानगढ़ धाम को राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया। प्रश्न तीन, पाँच नवंबर को निम्न में से किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? ए विश्व सुनामी जागरूकता दिवस, बी विश्व पोलियो जागरूकता दिवस, सी विश्व जल जागरूकता दिवस, डी विश्व शिक्षा जागरूकता दिवस। सही उत्तर है ऑप्शन ए विश्व सुनामी जागरूकता दिवस। हर वर्ष 5 नवंबर को विश्व सुनामी जागरूकता दिवस के रूप में मनाया जाता है, जिसका उद्देश्य भविष्य में आने वाली सुनामी आपदाओं को लेकर पहले से ही लोगों को जागरूक करना है। प्रश्न चार, कौन सा राज्य ट्रैक एशिया कप 2022 की मेजबानी करेगा? A Gujarat, B Kerala, C Assam, D Punjab. सही उत्तर है ऑप्शन बी केरल। साइकिलिंग के सबसे बड़े टूर्नामेंट में से एक ट्रैक एशिया कप 2022 की मेजबानी केरल राज्य करेगा। यह मेजबानी 25 से 28 नवंबर तक होगी। प्रश्न पाँच, energy efficiency services limited ESL ने किसे अपना मुख्य कार्यपालक अधिकारी नियुक्त किया? Shakti Kapoor, A Anil Kapoor, B Vishal Kapoor, C Kiran Kapoor. सही उत्तर है ऑप्शन बी विशाल कपूर। विशाल कपूर को energy efficiency services limited ESL ने अपना मुख्य कार्यपालक अधिकारी सीईओ नियुक्त करने की घोषणा की है। इनसे पहले इन्होंने बिजली मंत्रालय में संयुक्त सचिव के रूप में अपना कार्यकाल पूरा किया। प्रश्न छह, किस भारतीय क्रिकेट ने टी ट्वेंटी विश्व कप के इतिहास में तीन या अधिक अर्धशतक बनाने वाले पहले खिलाड़ी हैं? A Ajinkya Rahane, B Dinesh Karthik, C Virat Kohli, D Anil Kumble. सही उत्तर है ऑप्शन सी विराट कोहली। विराट कोहली ने आईसीसी टी बीस विश्व कप में अर्धशतक बना रहे हैं। प्रश्न सात, स्वतंत्र भारत के किस पहले व्यक्ति ने हिमाचल प्रदेश के कल्प में अपने घर से पहली बार बैलेट पेपर से चौदहवीं विधानसभा के लिए मतदान किया? A Shyam Saran Negi, B Praveen Kumar Negi, C Sushma Prakash Negi, D Anil Kumar Negi. सही उत्तर है ऑप्शन ए श्याम सरन नेगी। स्वतंत्र भारत के पहले मतदाता श्याम सरन नेगी ने हाल ही में हिमाचल प्रदेश के कल्प ने देश में पहली बार बैलेट पेपर से चौदहवीं विधानसभा के लिए मतदान किया। प्रश्न आठ, हाल ही में पद्म भूषण से सम्मानित इला भट्ट जी का निधन हो गया, वे किस संस्थान की फाउंडर रही है? ए राजनीति कार्यकर्ता और शिक्षा संस्थान की फाउंडर, बी सामाजिक कार्यकर्ता और भोजन संस्थान की फाउंडर, सी नारी कार्यकर्ता और जल संस्थान की फाउंडर, डी बालिका कार्यकर्ता और सेवा संस्थान की फाउंडर। सही उत्तर है ऑप्शन बी सामाजिक कार्यकर्ता और भोजन संस्थान की फाउंडर। नवासी वर्ष की उम्र में सामाजिक कार्यकर्ता और सेवा संस्थान की फाउंडर इला भट्ट एला भट्ट का निधन हो गया है। इस वीडियो में बताए गए सभी जानकारी का एक PDF बनाए गए हैं, उस PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। ऐसे ही GK एंड करंट अफेयर्स, महत्वपूर्ण सामान्य ज्ञान, प्रश्नोत्तरी जानने के लिए gkfunda24×7 YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नए महत्वपूर्ण सामान्य ज्ञान प्रश्नोत्तरी के साथ, तब तक आपसे विदा लेने के लिए इजाजत दीजिए। धन्यवाद।